जय हिंद। देखिए, जब से यूक्रेन और रूस की लड़ाई हुई है तब से वेस्टर्न वर्ल्ड ने पूरी कोशिश की है कि रसिया को कैसे कैसे डैमेज किया जाए, चाहे वो सैंक्शन से डैमेज करे या उसके जो भी पार्टनर्स है उनको दबाव, सैंक्शन लगाकर या प्रेशर लगा के रोका जाए। इसी क्रम में उसने इंडिया को भी सोचा था कि इंडिया और रसिया के बीच में जो ट्रेड हो रहा है उसे कम से कम किया जाए, लेकिन इसका पूरा असर, कोई असर नहीं दिखा, बल्कि इंडिया और रसिया का ट्रेड और बढ़ गया और रसिया का भी बढ़ गया। एक एक करके समझते हैं। अभी हालिया में हमारे प्रधानमंत्री रसिया दौरा पे गए और रसिया जब दौरा पे गए तो पूरी वेस्टर्न मीडिया उन्हें देख रही थी कि क्या क्या समझौता होके आता है। इसी बीच रसिया के जो जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड होता है, जैसे भारत में भारत रत्न होता है, वैसे ही वहां पर ऑर्डर ऑफ सेंट एंड्रयूज होता है जो नरेंद्र मोदी को दिया गया। ये एक किसी भी देश के लिए गर्व की बात होता है कि जो दूसरे देश के देश में हमारे प्रधानमंत्री को ऐसे अवार्ड दिए जाते हैं। इसके बाद दोनों के बीच में कई सारे डील होते हैं, जिसमें कुछ महत्वपूर्ण डील थे जिसमें छह न्यूक्लियर पावर प्लांट लगाने की बात थी। न्यूक्लियर पावर प्लांट जो होता है बहुत ज्यादा मात्रा में ऊर्जा दे देता है और ये लगातार इसे बंद करने की भी जरूरत नहीं होती है। राजस्थान का रावत भाटा जो था लगातार दो साल तक चला था, उसे बंद भी करने की जरूरत नहीं थी। ये न्यूक्लियर पावर प्लांट में सेफ्टी की ज्यादा जरूरत होती है क्योंकि इसका सबसे खतरनाक एरिया इसका कोर होता है जहाँ यूरेनियम होता है। इसकी सेफ्टी के लिए यहाँ पे इसे बहुत बड़ा कंक्रीट से ढक के रखना पड़ता है। इसमें यूरेनियम का यूज किया जाता है। यूरेनियम को येलो केक कहा जाता है, इसे आशा का धातु भी कहते हैं। यूरेनियम दुनिया का सबसे महंगा पदार्थ होता है। यूरेनियम इसमें इससे महंगा दुनिया में कोई पदार्थ नहीं होता है। इससे एनर्जी ज़्यादा निकलती है। अब वो इतनी ज़्यादा एनर्जी निकलती है जिस वजह से बिजली बनाया जा सकता है। तो रसिया के साथ हमें छः पावर प्लांट की ज़रूरत है क्योंकि India day by day develop करते जा रहा है और हमारे इंडिया में हर चीज़ें इंफ्रास्ट्रक्चर से लेके IT sector में डेवलपमेंट हो रही है, तो बिजली की खपत बहुत ज़्यादा हो रही है, उसलिए इसकी भी ज़रूरत है। साथ में रसिया ने भारत के साथ बहुत संभवतः हो सके तो इस डील को करेगा फ्लोटिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट। हालांकि रसिया के पास शिपिंग न्यूक्लियर प्लांट की बहुत एक्सपर्टीज है, उसके पास परमाणु पनडुब्बियां बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे ही बिजली घर को पानी वाली जहाज में ये लोग फिट कर देते हैं। जो न्यूक्लियर रिएक्टर है उसे पानी वाली जहाज में फिट कर देंगे और बाकी उसमें जो भी सिस्टम है लगा देंगे और शिप ऊपर से नॉर्मल दिखेगी, अंदर से ऐसा होगा, शिप ऐसे दिखेगी, बाहर से यहाँ पे होगा। अब इस शिप को किसी भी जगह पे हम मूव करा सकते हैं। सपोज कि अगर केरल में बिजली पे अटैक हो गया और केरल की बिजली सप्लाई खत्म हो जाती है तो इस जहाज को केरल के पास जाएंगे और जैसे ये क्रेन लगा है ऐसे ही तार लगा देंगे यहाँ पे ग्रिड और उसे ग्रिड से जोड़ देंगे। एक बार जब कोई भी इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड से जुड़ जाती है तो आपका मन आप जहां मन वहां भेज दीजिए। जैसे रेलवे लाइन पूरे देश में बिछा हुआ है, वैसे बिजली लाइन पूरे देश में बिछा हुआ है, जिसे हम लोग ग्रिड बोलते हैं। ये ग्रिड से जोड़ सकते हैं, तो इसका बहुत फायदा। इसकी क्षमता है 800 मेगावाट।
पटना शहर की औसतन जो बिजली खपत है पूरे पटना की, पटना जिला की 800 मेगावाट है औसतन। गर्मी में कभी बढ़ जाता है, ठंड में थोड़ा सा कम हो जाता है, जैसे एसी वगैरह का जरूरत होता है। तो एक शहर को ये अकेले बिजली सप्लाई कर सकता है, अब मूव करके इधर से उधर चला जाएगा। तो रसिया से इसकी भी डील लगभग लगभग तय मानी जा रही है यहाँ पर। और इसी बीच जब जब यहाँ पे डील हो ही रहा था तो रसिया से दो ट्रेन कोयला को लेकर इंडिया पहुंची। अब यहाँ से कोयला को लेकर इंडिया कैसे पहुंची, तो इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर लेके ये ट्रेन रसिया से होते हुए यहाँ पर कजाकिस्तान, ये जो काकेसस पर्वत है इसे पार करके ईरान के चाबहार पोर्ट पर पहुंचती है। ईरान के चाबहार पोर्ट के बाद फिर वहां से मुंबई पहुंच जाती है। तो यहाँ से ये इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर जाता है। इसी में यहाँ पर India Middle East economic corridor भी जाता है। तो India Middle East economic corridor जो है ये भी यहीं से गुजर सकता है। तो India Middle East economic corridor Dubai, Saudi Arab ये होते हुए यहाँ से निकल सकता है। लेकिन इन दोनों इतने बड़े बड़े ट्रेड रूट के लिए भारत के पास मुंबई बंदरगाह उतना गहरा नहीं है, इसलिए मुंबई बंदरगाह से बहुत गहरा बनाने के लिए और वर्ल्ड लेवल का बंदरगाह एयर सीपोर्ट बनाने के लिए वहाँ पे मुंबई से थोड़ी दूरी पे वाधवन पोर्ट बनाया जा रहा है। वाधवन पोर्ट जो है ये टॉप दुनिया के, एशिया के जितने बड़े बंदरगाह उसमें टॉप टेन में ये आएगा। इतना बड़ा इसे बनाया जा रहा है। समुद्र के अंदर छह किलोमीटर में बनाया जा रहा है ताकि गहराई वहां ज्यादा हो और बड़े से बड़े शिप को लाया जा सके यहाँ पर। तो ट्रेड इतना बेहतरीन बढ़ रहा है यहाँ पे। ये पोर्ट अगर बन जाएगा तो हम लोगों की कोलंबो पोर्ट से निर्भरता घट जाएगी, क्योंकि बहुत बड़े जहाज को हमें कोलंबो पोर्ट पर भेजना पड़ता था, वहां से फिर अनलोड करके मुंबई लाना पड़ता था, क्योंकि मुंबई बंदरगाह उतना भी गहरा नहीं है। हालांकि कांडला जो है वहां पे नवा सीवा जो है, नवा सीवा बंदरगाह आधुनिक है, लेकिन उससे भी बेटर बनेगा ये वाधवन पोर्ट यहाँ पर। तो अभी ये कोयले से भरी जहाजें आ गई हैं। इसी बीच हम लोग की डील होती है रसिया के साथ। रसिया हमें already S four hundred missile defence system दे दिया है। एस फोर हंड्रेड जो है चार सौ किलोमीटर के दायरे में आने वाले किसी भी एरियल थ्रेट को मार सकता है। ये एक किसी भी जहाज या मिसाइल को मारने के लिए काउंटर में दो दो मिसाइल छोड़ता है ताकि एक से मिस हुआ तो दूसरा उसे मार सके। बट इसका रडार जो होता है वो छह सौ किलोमीटर देख सकता है, लेकिन चार सौ किलोमीटर के दायरे में आएंगे तो मार के गिरा देगा। इतना पावरफुल है, दुनिया का सबसे पावरफुल ये जो एयर Defense सिस्टम है एस फोर हंड्रेड है। अब भारत के पास ऑलरेडी एस फोर हंड्रेड है, लेकिन ऐसा डील हो रहा है कि बहुत जल्दी भारत को रस, रसिया जो है भारत को एस फाइव हंड्रेड भी दे देगा। एस फाइव हंड्रेड की मारक क्षमता पाँच सौ किलोमीटर है। अभी एस फाइव हंड्रेड को केवल रसिया यूज करता है, उसने किसी दूसरे देश को नहीं दिया है। ये दुनिया का सबसे खतरनाक एयर Defense सिस्टम है। अब आप समझिए कि हम लोग अगर ये एयर Defense एस फाइव हंड्रेड मिल जाता है तो अगर हम इसे अमृतसर पे रखते हैं तो पाकिस्तान के अंदर कोई जहाज नहीं उड़ सकता है, क्योंकि उतनी अंदर तक वो देख सकता है और वहां पे मिसाइल से हमला कर सकता है। चाइना के पास भी यह सिस्टम है, लेकिन चाइना के पास केवल एस थ्री हंड्रेड है, यानी ये केवल तीन सौ किलोमीटर मार सकता है, और हमारे पास एस फोर हंड्रेड ऑलरेडी है।
ऑलरेडी ये चाइनीज भाई लोग तुम समझो ध्यान से, हमारे पास एस फोर हंड्रेड पहले से है, एस फाइव हंड्रेड आने वाला है। तो इसका मतलब अगर हम लोग सामने सामने की लड़ाई हो तो उसकी Airforce कितनी भी तगड़ी हो, वो मैक्सिमम हमारे अंदर 300 किलोमीटर पेनिट्रेट कर सकता है और हम लोग उसके अंदर 500 किलोमीटर कर सकते हैं। तो ये एक बेहतर डील है भारत और रसिया के बीच में, जो दिखाता है कि दोनों देशों के रिश्ते कितने मजबूत हैं, क्योंकि एस फाइव हंड्रेड केवल और केवल रसिया यूज करता है और किसी को नहीं दिया है। रसिया ने तुर्की को भी एस फोर हंड्रेड दिया था, जिसपे वेस्टर्न मीडिया ने बहुत बवाल मचाया था। तो हम दोनों के रिश्ते बहुत बेहतरीन होते जा रहे हैं। हालांकि बहुत दबाव बनाया गया, रसिया ने अपनी ओर से ऑफर भी किया है एस यू फिफ्टीन संतावन, एस यू संतावन सुखोई क्या ये विमान है, ये बहुत बेहतरीन जहाज है, लेकिन स्टील्थ टेक्नोलॉजी से होता है, स्टील्थ रडार में नहीं आते हैं। इसे अमेरिकन जहाज एफ ट्वेंटी टू रैप्टर से तुलना किया जाता है, लेकिन ये काफ़ी कॉस्टली है। तो भारत इसमें इंटरेस्ट भी दिखा रहा है और नहीं भी उतनी तरह से नहीं कह सकते, लेकिन रशिया की ओर से ये खुला ऑफर किया गया है हमारे लिए। यहाँ पे राफेल वगैरह से तो ये तगड़ा है। एक्चुअल हर जहाज की अलग अलग काम होता है, जैसे सड़क पे देखते होंगे जो काम टेम्पू कर सकता है वो ट्रक नहीं कर सकता है, जो काम बाइक करेगा वो कभी बस नहीं कर सकता है। तो ऐसे कहिएगा कि बताइए, आप ही से कोई पूछेगा कि मोटरसाइकिल अच्छा, फोर व्हीलर अच्छा, कार अच्छा कि बस अच्छा, आप क्या कहिएगा? भाई ज़रूरत जिस चीज़ की है वो है। वैसे ही लड़ाकू जहाज में अमूमन ऐसे कॉमन मेंटेलिटी क्या होती है, जो एडवांस है वही अच्छा है। कुछ बॉम्बर होते हैं जो बम गिराते हैं, कुछ स्ट्राइकर होते हैं जो बम नहीं गिराएंगे, तड़तड़ा के मारेंगे, सब डॉग फाइट के काम में आएंगे। कुछ रिकॉनेसेंस मिशन में आते हैं दूसरे देश में घुस के निगरानी करने में। कुछ दोनों काम कर सकते हैं, मार भी सकते हैं, रिकॉनेसेंस भी कर सकते हैं, बम भी गिरा सकते हैं, मल्टी रोल काम कर सकते हैं। जैसे राफेल एक मल्टी रोल जहाज है। तो सबका अलग अलग होता है। यहाँ पे ये एयर सुपीरियरिटी के लिए है, एकदम स्टील्थ है, स्ट्राइकर जाएगा एकदम कहीं पे भी बम गिरा के आ सकता है, लेकिन ये बड़ा कॉस्टली होते हैं, इसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा होती है। तो देखते हैं कि आगे क्या होगा। बाकी हमारा तो एच ए एल बना रहा है, अभी तक तेजसे कंप्लीट नहीं कर पाया, पता नहीं क्या कर रहे हैं लोग। अच्छा भी नहीं लगता है बार बार बोलने में कि तेजस कंप्लीट नहीं हुआ, आज से बन रहा है, सोचा चालीस साल से तेजसे बन रहा है, अब ये लोग का इंजन पर पूरी तरह से फाइनलाइज नहीं हुआ। तो ये भी एक दर्शाता है। हालांकि Defense सेक्टर में प्राइवेटाइजेशन बहुत पहले हो जाना चाहिए। प्राइवेटाइजेशन होने से थोड़ा सा कोई भी चीज़ बड़ा तेज़ी से एक्टिवली काम करते रहता है। देखिए इतना दबाव भारत पे बनाया जा रहा था, वेस्टर्न वेस्ट ने पूरी कोशिश किया दबाव बनाने के, बहुत सारी धमकियां दी गई अमेरिका और भारत यूरोप की ओर से कि भारत को सैंक्शन लगाए जाएंगे। लेकिन अभी हाल ही में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में रसिया जो है वो इसका अध्यक्ष बना है, उसने भारत का बचाव किया और कहा है कि वेस्ट मीडिया ने भारत पे बहुत ज़्यादा दबाव भी बनाने की कोशिश कर रही है। एक्चुअली वेस्टर्न मीडिया का अलग नेरेटिव है, वो अपने हिसाब से सोचता है यहाँ पे। अब सोचिए ना, ईरान के आतंक, ईरान के मिलिट्री को उसने आतंकवादी घोषित कर रखा है, मतलब आतंकवाद का कोई परिभाषा ही नहीं रखा है इसमें। हमारा ईरान से अच्छा संबंध है, ईरान हमारे हमारे भारत के लोगों को और या ईरान और भारत का बहुत अच्छा रिलेशन है हमारा और उसका दोनों का ट्रेड बैलेंस भी अच्छा है, पेट्रोलियम लेते हैं। अब वहाँ की जो रिवोल्यूशनरी गार्ड है जो इसको बीएसएफ कहता है, जैसे हमारे यहाँ बीएसएफ है, उसको आतंकवादी घोषित कर रखा है। तो उनको कहना है कि रसिया जो है ना, अब ध्यान से समझिए, रसिया अगर यूक्रेन पे हमला किया तो कहता है रशियन एग्रेशन, रशिया ने हमला किया, एग्रेशन। और अमेरिका आके अफगानिस्तान पे मार दिया तो अमेरिकन एग्रेशन नहीं, अमेरिकन एक्शन ऑन टेररिज्म। बताइए, इन लोग की तो गजब गजब की विचारधारा होती है, सही है तो इनके गुड टेररिस्ट और बैड टेररिस्ट। तो रसिया ने भारत का हमेशा से बचाव किया है और ज़रूरत भी है। और भारत ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में, रसिया ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत के परमानेंट मेंबरशिप की भी वकालत किया है यहाँ पर। तो ये सब की वजह से कोई दबाव के खास असर न रसिया के रिलेशन पे पड़ा और न रसिया के ट्रेड पे पड़ा। रसिया ने, रसिया के पास बहुत ज़्यादा ऑयल भंडार है, तो ये ऑयल रिजर्व को हम लोग टैंकर्स में से रख के और भारत तक इसको लेके आ रहे हैं, क्योंकि भारत में बहुत ज़्यादा खपत है पेट्रोलियम का, जनसंख्या बहुत ज़्यादा है। जब यूक्रेन और रसिया विवाद नहीं हुआ था तो हम लोग रसिया से जो तेल खरीदते थे वो एक लाख बैरल पर डे खरीदते थे। बैरल मतलब कौन चीज़ है? ड्राम को बैरल बोला जाता है। इसमें क्वेश्चन पूछता है कितने लीटर आते हैं, 159, एक सौ उनसठ लीटर को एक बैरल कहते हैं। तो हम लोग रसिया से पहले एक लाख बैरल पर डे तेल खरीदते थे, एक लाख बैरल पर डे। तो अब जब विवाद हुआ तो वेस्टर्न मीडिया ने हमारे ऊपर दबाव बनाया, वेस्टर्न ने दबाव बनाया कि इतना तेल क्यों खरीद रहे हैं, इससे तो फंडिंग होगी यूक्रेन की, युद्ध की, वहां के लोग मारे जाएंगे। तो भारत ने एक लाख बैरल से बढ़ा के उन्नीस लाख बैरल पर डे कर दिया। उन्नीस लाख बैरल पर डे हम कन्वर्ट कर देते हैं तीस करोड़ लीटर प्रतिदिन। तो हम लोग रसिया से तेल खरीद रहे हैं ना, तीस करोड़ लीटर प्रतिदिन खरीद रहे हैं, तीस करोड़ लीटर प्रतिदिन खरीद रहे हैं। अब वेस्टर्न पागल है सब, वेस्टर्न मीडिया ले यार ये भारत को किया क्या जाए है, न ये अमेरिका का सुन रहा है न यूरोप का सुन रहा है। तो भारत विश्व गुरु है, गुरु नहीं सुनता है जल्दी किसी का। हम लोग को अपना नेशनल इंटरेस्ट मायने रखता है, पहले उसको हम लोग देखते हैं। तो इसका बेअसर हो गया यहाँ पे। हालांकि वेस्टर्न लोगों ने, यूरोप ने बहुत गलत किया। अलग अलग जगहों पे रूस के एसेट्स थे, कुछ यूरोप में थे, कुछ अमेरिका में थे। उनके जो फॉरेन रिजर्व थे, पैसे, विदेशी मुद्रा भंडार थे, लगभग 300 बिलियन डॉलर। ये 300 बिलियन डॉलर को यूरोप और अमेरिका ने फ्रीज कर दिया, कहा कि जब युद्ध खत्म होगा तो इस पैसे को निकाल सकते हो। इसी के मद्देनजर रखते हुए भारत ने भी अमेरिका में अपने गोल्ड रिजर्व को वापस लेके आया। यहाँ पर इन पे कभी भरोसा करने लायक नहीं है। दे आर एकदम, इन लोगों के पास, अंग्रेजों के पास कोई एथिक्स नाम की चीज नहीं होती है। इन्होंने 25 लाख बंगालियों को भूखे मरने दे दिया जब हम गुलाम थे तब। इन्होंने छोटे बच्चे को गोली मारा जलियांवाला बाग में, और इनको अगर खरोच आ जाएगी ना तो दुनिया, पूरी दुनिया खोपड़ी पे उठा लेंगे। इनके पास कोई एथिक्स नहीं होता है, किसी को मार देंगे, किसी से कुछ भी कर देंगे, इन पे कभी भरोसा नहीं करना चाहिए। तो अब इसका, हालांकि इसका बस एक देश ने विरोध किया था, किंग सलमान जो सऊदी अरब के, हालांकि सारे देशों को इसका विरोध जताना चाहिए। इस तरह से कोई किसी का पैसे हड़प लेगा यहाँ पे। हालांकि लाख विरोध के बावजूद रसिया के व्यापार में कमी नहीं आई, क्योंकि रसिया पिछले चार सालों से, चार साल नहीं, 2014 से ही रसिया जब क्रीमिया को कब्जा किया था उसी समय से यूक्रेन से लड़ाई के लिए वो पूरी तरह से कमर कस लिया था। इसमें गलती यूक्रेन की भी है।
अब यूक्रेन को सोचना चाहिए कि अमेरिका जो है रूस का सबसे बड़ा दुश्मन है, तो रूस के दुश्मन को आप अमेरिका रूस के सिरहाने बैठाइएगा तो क्या करेगा? तो वो पहले से तैयारी में था, इस वजह से रशिया में कोई दिक्कत नहीं आई है। रशिया का जो ट्रेड है, व्यापार है, वो साढ़े आठ परसेंट, एट पॉइंट सिक्स परसेंट के ग्रोथ से जा रहा है। जो उसका फाइनेंस सेक्टर है, बैंकिंग है, इंफ्रा इंश्योरेंस है, ये बॉन्ड है, वो सब एट पॉइंट सेवन परसेंट के ग्रोथ से जा रहा है। जीडीपी उसका है टेन पॉइंट नाइन परसेंट के ग्रोथ से जीडीपी जा रहा है। कंस्ट्रक्शन जो वर्क होता है, building construction, airport, seaport, जो भी रियल इस्टेट के कंस्ट्रक्शन होते हैं, सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट के ग्रोथ से जा रहे हैं। तो इससे ये पता चलता है कि रसिया पर इन सैंक्शंस का कोई खास असर नहीं पड़ा और ना ही भारत और रसिया के रिलेशन के बीच में कोई भी इस टाइप का असर पड़ा है, क्योंकि ये आंकड़े बताते हैं कि उन पर कोई असर नहीं पड़ा है। आई होप समझे होंगे। अब UPSC का बैच स्टार्ट हो गया पटना बोरिंग रोड और Musallah pur ब्रांच दोनों में। तो यहाँ जो बहुत देर से इंतजार था कि UPSC वाला बैच पटना में, तो वो भी अब आपका स्टार्ट हो गया है, आप लोग आ सकते हैं। और BPSC का बैच जो है बोरिंग रोड में भी स्टार्ट हो गया है शाम को बोरिंग रोड वाले क्लास में यहाँ पे। और बहुत जल्दी अगस्त में एक न्यू BPSC बैच आएगा, जो नए पैटर्न वाले हैं, जो इतने नए बच्चे हैं उन लोग के लिए BPSC का बैच आएगा यहाँ पर। और पॉलिटिकल साइंस जो Polity है, Polity एंड इंटरनेशनल रिलेशन, ये तेईस तारीख कल से स्टार्ट है आप लोग का, तेईस तारीख आज से ही। तो ये बैचेज हैं जो आप कर सकते हैं। इलाहाबाद वाले बच्चे आप लोग के पास हम बहुत जल्दी आ रहे हैं। आई होप आप पूरे टॉपिक को समझे होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।